Hello everyone and hello everyone and welcome back to CA Master Ji. So जैसा कि आपको पता है, हमने अपनी direct indirect taxation and compliance की एक सीरीज स्टार्ट की हुई है। उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो TDS के rates क्या होते हैं, TDS क्या होता है, उसके ऊपर रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर आपको किसी तरह की कोई भी प्रोफेशनल एडवाइस चाहिए या कोई कंसल्टेंसी चाहिए तो आप कमेंट में दिए गए नंबर पे हमको कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का बेटा वीडियो है TDS के ऊपर। TDS क्या होता है? TDS का मतलब होता है tax deducted at source. Tax deducted at source. Sir इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है बेटा कि जैसे आप जॉब करते हो एग्जाम्पल के लिए, तो आपको सैलरी मिलती है, सैलरी हर महीने मिलेगी, साल के बारह महीने हैं तो हर महीने आपको सैलरी मिलेगी। आप आईटीआर फाइल करते हो अगले साल के जो इकतीस जुलाई को, तो government तब तक आपसे वेट नहीं करवाना चाहती कि आप खुद एसेस करके टैक्स पे करो। अपनी लिक्विडिटी मेंटेन करने के लिए क्या होता है, ये कंपनी के ऊपर लायबिलिटी डाली जाती है कि वो अपने एम्प्लॉय की सैलरी पे जो भी टैक्स बन रहा है उस टैक्स का TDS काट कर क्या करें, वो government को जमा कराएं। तो हर महीने आपकी सैलरी से कुछ TDS का अमाउंट कटता रहता है और वो government को जमा होता रहता है। जब आप इकतीस जुलाई को यहाँ पे रिटर्न फाइल करेंगे तो जो भी आपका टैक्स कटा है उसका आप क्रेडिट जो आपके ट्वेंटी सिक्स इसमें आ रहा होगा उसका क्रेडिट आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? क्लेम कर सकते हैं। तो सबसे पहला सेक्शन, अब ये सिर्फ सैलरी केस में नहीं है, ये हर अलग अलग तरह की सर्विसेज कॉन्ट्रैक्ट पे भी लग सकता है। ये तो मैंने सैलरी का एक एग्जांपल लिया था। तो अगर हम बात करें सेक्शन 192 बी की, यहाँ पे सेक्शन हम की बात करेंगे किस तरह की पेमेंट पे TDS कटेगा, क्या उसकी थ्रेशोल्ड रहने वाली है और क्या उसका रेट रहने वाला है। तो अगर हम सैलरी की बात करें other than government employee, government employee के केस में अलग रेट होता है। Other than government employee section 192 B के अंदर सैलरी पे TDS कटता है जो कंपनी काटती है एम्प्लॉयज का और government को जमा कराती है as per slab rate. Slab rate जो हमने आपको याद होगा INCOME TAX के जब रेट जो मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था कि ढाई लाख से पाँच लाख पर फाइव परसेंट है, पाँच से दस लाख बीस परसेंट है, फिर दस से ऊपर तीस परसेंट है, ओल्ड रिजाइम में नए रिजाइम में अलग रेट्स हैं। उसके बेसिस पर जो टैक्स लायबिलिटी निकलेगी डिवाइड बाय ट्वेल्व, हर महीने का महीना वो टैक्स कटता रहेगा।
नेक्स्ट है बेटा 194 ए। 194 ए लगता है अगर बैंक या कोऑपरेटिव सोसाइटी से कोई आपको interest मिलता है तो 40,000 से अगर ऊपर interest मिलेगा तो बैंक को आपका 10% TDS काटना पड़ेगा। सीनियर सिटीजन के केस में ये लिमिट 50,000 रुपये। अदर्स के केस में यानी कि बैंक कोऑपरेटिव सोसाइटी को छोड़कर किसी और से आपको interest मिलता है तो 5,000 से ऊपर 10% की TDS की लायबिलिटी है। नेक्स्ट है बेटा सेक्शन 194C। 194C बात करता है कॉन्ट्रैक्टर, सब कॉन्ट्रैक्टर और एडवर्टीजमेंट सर्विसेज की। अगर आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट पर कोई काम दिया है, कोई ठेके पर काम दिया है या आप ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस ले रहे हैं तो सिंगल ट्रांजेक्शन अगर 30,000 से ज़्यादा अमाउंट है तो 2% TDS कटेगा, लेकिन अगर इंडिविजुअल एचयूएफ है तो 1% TDS कटता है। अगर एग्रीगेट जो है पूरे साल का वो 1 लाख से ऊपर है, मान लीजिए आपकी ट्रांजेक्शन दस दस पाँच पाँच बीस बीस हज़ार की होती है, 30,000 से ऊपर कोई ट्रांजेक्शन नहीं होती, तो पूरे साल की लिमिट को देखेंगे। ट्रांसपोर्टर का बिजनेस है तो ट्रांसपोर्टर के केस में अगर 10 गाड़ियां तक होती हैं तो TDS एप्लीकेबल नहीं है। जैसे उसके बाद 10 से ज़्यादा गाड़ियां एप्लीकेबल हो जाएंगी हो जाएंगी तो उस पर TDS एप्लीकेबल हो जाएगा। नेक्स्ट में आते हैं कमीशन वाले सेक्शन 194 जी, जो कि इंश्योरेंस कमीशन का सेक्शन है। 194H कमीशन ब्रोकरेज का सेक्शन है। इन दोनों सेक्शन में अगर कोई कमीशन मिलता है 15,000 से ऊपर तो उस पर 2% TDS कटेगा। ये रेट पहले 5% था जो इस बजट के अंदर घटकर 2% हो गया है। नेक्स्ट है सेक्शन 194I जो कि बात करता है rent की। अगर आपने कोई प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट rent पर लिया है तो जिससे लिया है अगर उसको पूरे साल में 2,40,000 ज्यादा का टैक्स rent दिया है तो उसका 2% आपको TDS काटना पड़ेगा। Next land building and furniture के केस में TDS का रेट 10% है, लिमिट सेम रहती है। तो TDS काटता है बेटा पेमेंट जो कर रहा है, मैं वेंडर से सर्विसेज ली तो मैं पेमेंट करूंगा उसको, तो मैं उतने पैसे काट के पे करूंगा। तो इसका कहने का मतलब, जैसे अगर इस एग्जांपल की बात करें, अगर हमने किसी से मशीनरी को rent पर ली तो 2,40,000, मान लीजिए 2,40,000 ही उसका rent है। मिस्टर ए है, मिस्टर ए ने मशीन ली है मिस्टर बी से, ये मशीन के ओनर है, ये इन्होंने टेनेंट है, इन्होंने किराए पर ली। तो मिस्टर ए जब मिस्टर बी को पेमेंट करेंगे तो टैक्स काट के करेंगे। rent कितना पे किया 2,40,000, TDS कितना कटेगा इसके ऊपर मशीनरी के केस में 2% कितना हो जाएगा इसका 4,800 रुपये। तो ये माइनस कर दीजिए, इसका मतलब 2,39,200 रुपये का पेमेंट किया जाएगा मिस्टर ए के द्वारा मिस्टर बी को। तो इस तरीके से TDS काम करता है। ये जो 4800 रुपये हैं ये मिस्टर बी अपनी आईटीआर में क्लेम कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है सेक्शन 194 IB। 194 IB जो है, 194 IB बात करता है rent पेड बाय इंडिविजुअल, जो कि 194 आई में कवर नहीं हुआ। देखिए 194 अगर हम ऊपर की बात करें तो सेक्शन 194 ए, सी, एच, आई और जे है, वो उन्हीं पर एप्लीकेबल होंगे उस इंडिविजुअल एचयूएफ पर जिनका टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा हो बिजनेस के केस में, और प्रोफेशन के केस में 50 लाख से ज्यादा हो उनकी रिसिप्ट, तो ये सेक्शन एप्लीकेबल होते हैं। तो जो इंडिविजुअल है, मान लीजिए मेरा, मेरा खुद का घर है, मैंने अपना एक विला है या घर है, उसको मैंने rent आउट किया, तो उस केस में एप्लीकेबल नहीं होगा। बट उस केस में सेक्शन 194 आई भी लग जाएगा। अगर मेरा जो rent है वो 50,000 पर मंथ से ज़्यादा का rent मैं चार्ज कर रहा हूँ, तो सामने वाला मेरा 2% का TDS काटेगा, पहले यह रेट 5% था। नेक्स्ट है बेटा सेक्शन 194 जे, ये बात करता है कि अगर कोई प्रोफेशनल फीस आपको मिलती है, रॉयल्टीज मिलती का पैसा मिलता है, टेक्निकल फीस के लिए कोई पैसा मिलता है, इन तीनों ही केस में 30,000 की लिमिट है। और बस ध्यान रखना, प्रोफेशनल फीस के केस में क्या होता है, 10% का TDS कटता है, रॉयल्टी और टेक्निकल फीस के केस में हमारा 2% का ही TDS कटता है। बस डायरेक्टर रेम्यूनरेशन ये थोड़ा सा अलग है, इस केस में क्या होगा, कोई लिमिट नहीं है और 10% का TDS कटता है। तो देखो लिमिट वाइज बात करूं तो प्रोफेशनल फीस और डायरेक्टर सर्विसेज दोनों की लिमिट सेम है, TDS का रेट सेम है सॉरी। बाकी लिमिट की बात करूं तो रॉयल्टी, प्रोफेशनल फीस और टेक्निकल फीस तीनों की लिमिट कितनी है, 30,000 रुपए, ये आपको याद करनी पड़ेगी। नेक्स्ट आता है बेटा सेक्शन 194 आई ए। ओहो क्या हो रहा है, सेक्शन 194 आई ए ये क्या बोलता है कि अगर आपने कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी खरीदी है जिसकी वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है, ध्यान से सुनिए, अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो, कोई घर खरीदते हो जिसकी वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है, तो आप उसको पेमेंट करोगे तो उसका 1% TDS काटोगे, और इसके लिए एक फॉर्म भी फाइल होता है, फॉर्म 26 क्यू भी, वो आपको फाइल करना पड़ेगा। यहाँ नोट कर लीजिएगा, फॉर्म 26 क्यू भी। सैलरी के केस में कौन सा फॉर्म फाइल होता है, form 24 Q. Other than salary जो भी TDS होगा उसका फॉर्म 26 क्यू, 26 क्यू। नेक्स्ट सेक्शन है बेटा 194 ओ। ये लगता है कि जो भी, जो लोग भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जैसे कि आपका फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजन हो गया, इसके थ्रू अगर कोई सेल करते हैं, इसके थ्रू अगर कोई सेल करते हैं तो उस केस में 0.1% का TDS फ्लिपकार्ट को काटना पड़ेगा, जो भी, अ, सेलर्स, जो, अ, पार्टिसिपेंट होंगे जो उसे सेल करेंगे। पहले ये रेट थोड़ा ज़्यादा हुआ करता था, पहले कितना रेट था, वन परसेंट था, जिसको भी घटाकर कितना कर दिया गया है, पॉइंट वन परसेंट कर दिया गया है। नेक्स्ट है बेटा सेक्शन 194 एन, ये भी नया ही सेक्शन है, एक या दो साल पहले इंट्रोड्यूस हुआ है। इसमें क्या कहता है कि अगर आप एक करोड़ से ज्यादा का विड्रॉल करते हो, एक करोड़ से ज्यादा का विड्रॉल करते हो तो आपके ऊपर TDS की लायबिलिटी आ जाएगी। अगर आपने पिछले तीन साल में रिटर्न फाइल करी है तो एक करोड़ से ऊपर आपका दो परसेंट टैक्स लगेगा। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं करी है पिछले तीन साल में तो एक करोड़ से ऊपर आपका फाइव परसेंट का टैक्स TDS कटेगा। लेकिन उस केस में बीस लाख से ऊपर भी टैक्स विड्रॉल करोगे तो भी आपका दो परसेंट TDS लग जाएगा। कहने का मतलब है अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हो, गवर्नमेंट को अपनी इनकम डिस्क्लोज कर रहे हो, तो गवर्नमेंट उसका आपको बेनिफिट दे रही है कि एक करोड़ तक आप कैश निकालो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप रिटर्न फाइल नहीं करते हो तो उस केस में बीस लाख से ऊपर दो परसेंट और एक करोड़ से ऊपर पांच परसेंट का TDS आपका कटेगा कैश विड्रॉल। नेक्स्ट है बेटा सेक्शन 194 आर, ये बात करता है कि कोई भी बेनिफिट या पैकेजेस अगर दिए जाते हैं बिजनेस या प्रोफेशन के अंदर, मान लीजिए एम्प्लॉय से कोई एम्प्लॉय को सब, कोई बेनिफिट पैकेज दे दिया तो तीस हजार से ऊपर, सॉरी तीस हजार से ऊपर टेन परसेंट का टैक्स TDS लगेगा। सेक्शन 194 एस बात करता है वर्चुअल डिजिटल एसेट्स की, यानी कि इसका मतलब हो गया बिटकॉइन जैसे कि। तो उस केस में क्या होता है बेटा, पचास हजार से ऊपर अगर आपका टैक्स का रेट है एक परसेंट की टैक्स लाइबिलिटी उसमें, पचास हजार से ऊपर की आपकी ट्रांजेक्शन है तो एक परसेंट टैक्स लाइबिलिटी उसमें आ जाती है। नेक्स्ट सेक्शन 194 टी है कि अगर पार्टनरशिप फर्म जो है वो अपने पार्टनर को कोई सैलरी, रेमुनरेशन, interest, बोनस या कमीशन देती है, किसको देती है, पार्टनर्स को देती है, तो बीस हजार से ऊपर टेन परसेंट का TDS पार्टनर का कटेगा। सेक्शन 194 क्यू जो है वो बात करता है कि अगर आपने कोई गुड्स खरीदा और आपने, आपका जो टर्नओवर है वो दस करोड़ से ऊपर है और किसी एक पार्टिकुलर वेंडर से पचास लाख से ज्यादा की आप परचेज कर रहे हो तो उसका आप पॉइंट वन परसेंट का TDS काटेंगे। ये ट्रांजेक्शन को मॉनिटर करने के लिए किया गया है। अब इसमें कुछ और पॉइंट भी है कि अगर आप पैन फर्निश नहीं करवाते तो आपका TDS का रेट सारे केस में ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। ध्यान रखिए अगर कोई प्रोफेशनल या टेक्निकल सर्विसेज है, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि किसी डॉक्टर की सर्विस है तो वो क्या है, वो प्रोफेशनल सर्विसेज है। आईटी वाले की सर्विस क्या है, टेक्निकल सर्विसेज है। आपने उसका कॉन्ट्रैक्ट भी किया होगा तो क्या वो 194 सी में कवर होना चाहिए, 194 जे में? तो यहाँ क्लेरिफिकेशन है, वो हमेशा 194 जे में ही कवर होगा, सी में कवर नहीं होगा। अगर आपका लैंडलॉर्ड फॉर्म 15G या 15H आपको दे देता है तो आपको TDS काटने की जरूरत नहीं है, जो हमने यहाँ पे rent वाला क्लॉज पढ़ा था, पॉइंट नंबर तीन की बात कर रहा हूँ।
और सेंटर के केस में बेटा दो परसेंट का TDS का रेट है। बाकी तो मैंने आपको बता ही दिए सारे छोटे मोटे पॉइंट है, या आप स्क्रीनशॉट लेके भी खुद भी देख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा TDS payment to NRI. अगर एनआरआई, एनआरआई मतलब क्या होता है? Non resident individual, non resident individual यानी कि ऐसा, ऐसा पर्सन जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है, इंडिया का तो है बट अभी इंडिया का रेजिडेंट नहीं है, वो इंडिया से बाहर जॉब के लिए किसी और पर्पस के लिए गया था। तो नॉन रेजिडेंट के केस में क्या होगा, सैलरी के केस में अगर उसको कोई सैलरी इंडिया में मिल रही है तो स्लैब रेट से TDS कटेगा। 194 ई यानी कि डिपॉजिट अगर उसके कुछ है एनएसएस के अंदर तो उस पर टेन परसेंट TDS कटेगा। यहाँ पे कोई थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं है, यानी कि वन रुपीज भी आप पेमेंट करते हो तो आपको TDS कटेगा कटेगा, कोई थ्रेशोल्ड का बेनिफिट नहीं है। 194 LD interest on rupee denominated bond municipal डेप्ट सिक्योरिटीज पर फाइव परसेंट का रेट है। 195 ई के अंदर interest on loan given to foreign company to Indian concern of government of India, अगर आपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की किसी कंसर्न को फॉरेन करेंसी में लोन दिया तो ट्वेंटी परसेंट का TDS कटेगा interest के ऊपर। और 194 आई बात करता है कि अगर आपको बैंक से कोई interest मिलता है, एनआरओ सेविंग और एफडी अकाउंट से interest मिलता है तो थर्टी परसेंट का TDS है। हाउस प्रॉपर्टी या अदर रेंटल कमीशन वर्कर्स मिलती है तो भी आपका थर्टी परसेंट का TDS लगेगा। ये सारे TDS नॉन रेजिडेंट के केस में अप्लीकेबल होते हैं। तो यहाँ पे हमारा TDS का वीडियो एंड होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.